हाव रूफीक्स वान प्लंस नॉर्प एन वान हंड्रेट एप नोट रेस्पॉंडिंग प्रॉब्लम नंसकार दोस्तों सवागर आप सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपके पास भी एप्लेकेशन है तो यह प्रॉब्लम आपके मोबाइल पर डे हैंक आपके फोन और उसको चलना मुश्किल पर जाते हैं तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल पर इंचेंगा अगर आपको वान प्लास के जो ढईवाइस है उसमें अगर आपको एप के अंदर पर इस तरीके का कोई भी एर डिग जाते हैं तो कैसे आपको सॉफ करना है इस के सारां तक बने रही है सारी साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप ओनलाइन पैसा कामाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों इस तरीके का अगर कोई भी प्रॉब्लम आते हैं तो सबसे पहले आप कर लिजे मोबाइल को रिस्टार्ट उसके बाद दोस्तों रिसें सर्च करना है जो एप आपके मोबाइल पर एर्र कर रहे हैं ठीक है मान लिजे दोस्तों आपको यहाँ पर फेस्बुक के ठीक है जस्ट फॉर एगजंपल आपको मान लिजे फेस्बुक में इस तरीके का कोई भी एर्र आ जाते तो आप जाए प्लेश्टोर में सर्ट कीजि आप थोड़ा सा चलाकर देखे ठीक है प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाता है तो ठीक है अगर प्रॉब्लम सॉल्फ नहीं हो पाते तो आपको जाना है सेटिंग स्कॉल डाउन करना है ज्यादा नीची नहीं जाना है एपस और नोडिफीकिशन को उपन कीजीए यहां पर सी ओल पर जाएए जो भी एप में error आ रहा है उस एप को search कर लीजे जैसी कि दोस्तों Facebook का example यहाँ पर चला सकते तो जो application पर आपको error आ रहा है उस एप के storage को open करे clear storage में क्लिक करे और OK का जो बटन ही यहाँ पर क्लिक कर दे इसको क्लिक करते ही दोस्तों OK डब जाएगा और आपके सारे data clear हो जाएगा ठीक है तो यह होने के बाद आपको simply यहाँ पर बेक कर लेना है मोबाइल को restart कर लेना है power button पर press and hold करे restart हो जाएगा और एप को चला के दीखे problem solve हो जाएगा तो इस तरह के से आप अपने problem को solve कर सकते है by any chance अगर आपको दुबारा से problem आते है तो phone को एक बड़ safe mode पर reboot करके देखिए उसके लिए power button पर press and hold करना है power off के जो button दिख रहा है उसमे टेप करकर रखना है 2 seconds and then ok कर देना है जैसी ok होगा आपका mobile safe mode पर reboot हो जाएगा problem भी solve हो जाएगा by any chance अगर problem solved ना हो तो play store पर जाएगे उस एप को search कर लिजे search करने के बाद आन install करके आपको क्या करना है बेक करना है setting पर जाना है scroll down करना है system पर click करना है और mobile system को यहाँ पर update कर देना है आपके android 11 को update कर देना update करने के बाद उस एप को जाके दुबारा से reinstall कर लिजे अपने play store पर जाके ठीक है अगर आप यह solution को complete तरीके से follow करते तो आपके problem definitely fix हो जाएगा और दोस्तों mobile पर चेक करें अगर कोई क्लियर कर सकते इस तोरेज के option पर जाएए setting पर वहाँ पर आपको clean up का option मिल जाएगा ठीक है तो वह कर सकते तो यह सब दोस्तों आपके problem को solve कर देगा उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद होगा thanks for watching